Hello dear students, welcome to Maths Concept by Ashit sir. तो बेटा आज JEE 2024 का पेपर था और पेपर में से कुछ कुछ क्वेश्चन हमें मिले हैं जिसका सॉल्यूशन मैं अभी आपको दे, दे रहा हूँ। वो जनरली बहुत ही इजी क्वेश्चन थे, ये पेपर बहुत ही नॉर्मल टाइप का रहा है जिसमें कुछ क्वेश्चन आपको हार्ड मिलेंगे, बाकी मेजरली आपको नॉर्मली आंसर मिलेंगे। ठीक है, फर्स्ट क्वेश्चन है if f x is equal to x cube plus x square f dash one plus x into f double dash two plus f triple dash three then find f dash ten. ठीक है, आपको फर्स्ट डेरिवेशन फाइंड करना है। तो बेटा इसमें आप अगर पहली नजर में देखोगे तो आपको ऐसा लगेगा कि ये कैसे करना है, ये माइंड में कैसे आएगा। आप सिंपली एक काम कर दो, जो भी आपको f dash one, f double dash two और f triple dash three given है उसकी जगह पे कुछ आप एज्यूम कर दो। लेट्स से मैं ऐसा कुछ कर रहा हूं कि f x is equal to x cube plus, इसको ए ले लेते हैं, a x square plus b x plus c. ठीक है, तो यहाँ पे ए हमने ले लिया है एफ डैश वन को, यहाँ पे बी हमने ले लिया है एफ डबल डैश टू को, और यहाँ पे सी हमने ले लिया है एफ ट्रिपल डैश थ्री को। ठीक है, अब हमें ऑब्वियसली बात है कि हमें एफ डैश डबल डैश और ट्रिपल डैश चाहिए, तो तीन बार हम उसका डेरिवेशन करेंगे, उससे कुछ ना कुछ हमें मिलेगा। लेट्स सी क्या मिलता है। चलो, अगर हम फर्स्ट टाइम डेरिवेशन कर रहे हैं, f dash x is equal to three x square plus two a x plus b. ठीक है, अब यहां से देखो हमें किसकी वैल्यू पता है, एफ डैश वन की वैल्यू पता है, तो हम एक्स की जगह पे वन पुट करेंगे। Put x is equal to one, तो f dash one is equal to ये हो गया three plus two a plus b. आपको पता है कि एफ डैश वन क्या है बेटा, ए, तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ a is equal to three plus two a plus b. मतलब यहां से आपको एक इक्वेशन मिल गया कि a plus b plus three is equal to zero. इसको मैंने इक्वेशन वन बोल दिया। ठीक है, अब चलो दूसरी बात डेरिवेशन करता है, f double dash x is equal to six x plus two a. चलो once more, six double dash किसकी वैल्यू पता है, टू की, तो put x is equal to two, then f double dash two is equal to six two जा twelve plus two a. F double dash two क्या है बेटा, बी, तो b is equal to twelve plus two a. तो यहाँ पे हमें दूसरा एक इक्वेशन मिला which is two a minus b plus twelve is equal to zero, इसको बोलते थे इक्वेशन टू। ठीक है, अब ध्यान से देखो, एक्चुअली हम तीसरी बार भी डेरिवेशन कर सकते हैं और सबकी वैल्यू निकाल सकते हैं, लेकिन मेरी नजर यहाँ पे गई, एफ डैश टेन फाइंड करना है। एफ डैश का मतलब क्या है, ये वाला, यहाँ पे एक्स की जगह पे टेन पुट करेंगे और फर्दर ए और बी की वैल्यू हम सब्सटीट्यूट करेंगे। तो अगर मैं और कुछ ना करूं, सिर्फ ये दो इक्वेशन को सॉल्व भी कर लूं तो भी मुझे ये चीज मिल जा रही है। समझ रहे हो सब लोग? ठीक है, तो इक्वेशन वन टू को सॉल्व करो, बी बी कैंसिल हो जाएगा, three a plus fifteen is equal to zero, तो ए की वैल्यू हो गई बेटा माइनस फाइव, और ए की वैल्यू माइनस फाइव पुट करो तो बी की वैल्यू मिल गई टू। ठीक है, ए बी की अगर वैल्यू मिल गई है तो हमारा नया एफ डैश एक्स कुछ ऐसे दिखेगा। इसमें वैल्यू सब्स्टिट्यूट करो बेटा, थ्री एक्स स्क्वायर, ए की जगह पे माइनस फाइव तो एक्स प्लस टू। ठीक है, अब इसमें बेटा एक्स की वैल्यू टेन पुट कर दो, f dash ten is equal to three ten square minus ten into ten plus two, तो ये क्या हो जाएगा three hundred minus hundred two hundred and two, that's answer. ठीक है बेटा, तो ये आपका पूछा गया था जे डबल ई 2024, ये जो फर्स्ट अभी शिफ्ट गई है उसमें। ठीक है, ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये वाला इंटीग्रेशन का बहुत सिंपल सम है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि zero to one, one divide by under root x plus three plus under root x plus one d x, उसका आंसर है a plus root two b plus c root three. यहाँ पे हमें a b c in short compare करके निकालना होगा। तो अगर ये इंटीग्रेशन का सम देख रहे हो तो आपको सिंपली पता चलेगा कि अपन में रूट है और वो एडिशन में है, तो अगर हम रेशनलाइज करेंगे तो नीचे उसको हम सॉल्व कर सकते हैं। तो हमने रेशनलाइज किया x plus three minus x plus one under root में, और नीचे से हम रेशनलाइज करेंगे तो कुछ ऐसा हो जाएगा x plus three minus x plus one. ठीक है, तो एक्स एक्स कैंसिल होके टू तो बाहर हो जाएगा। अगर ये टू बाहर हो गया है तो इसका इंटीग्रेशन बेटा कैसे होगा, x प्लस थ्री की है वन बाई टू, तो three by two divide by three by two minus x plus one का three by two divide by three by two, और यहाँ पे लिमिट लगी है जीरो टू वन। ठीक है, अगर मैं नीचे से थ्री बाई टू बेटा बाहर निकाल दूं तो टू टू कैंसिल हो जाएगा और आगे बच रहा है हमारा वन बाई थ्री। चलो अब लिमिट पुट करते हैं, पहले वन पुट करते हैं, तो वन पुट कर रहा है तो यहाँ पे आएगा four to the power three by two minus, अगर वन पुट कर रहे हैं तो टू की power three by two minus, अगर जीरो पुट कर रहे हैं तो थ्री की power three by two minus zero put कर रहे हैं तो वन की पावर थ्री बाई टू।
ठीक है, ये बेसिक सा स्टेप था। ठीक है, अब बेटा चलो फोर मतलब टू का square, two two cancel, two cube is eight minus, यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखो तो टू का रूट हो रहा है, टू का क्यूब एट, एट का रूट करो तो टू रूट टू, तो two root two minus three का cube is twenty seven, twenty seven का रूट करो बेटा थ्री रूट थ्री, तो minus three root three, minus minus plus, यहाँ पे तो वन ही है। ठीक है, तो ये हो गया आपका one by three, nine minus two root two minus three root three. तो अगर हम तीन से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, मतलब वन बाई थ्री अंदर ले जा रहे हैं, तो three minus two by three root two minus root three. इसको आप किससे कंपेयर करोगे बेटा, जो हमारा क्वेश्चन है which is a plus root two b plus c root three या फिर रूट थ्री सी। अगर इससे आप कंपेयर कर रहे हो तो बेटा ए की वैल्यू आपको मिल रही है तीन, बी की वैल्यू मिल रही है आपको minus two by three and C की वैल्यू आपको मिल रही है माइनस वन। ये तीन वैल्यू मिल रही है और आप यहाँ पे जो फाइंड करना है which is two a plus three b minus four c. Two a बेटा six plus three b, three three cancel and minus two minus four c मतलब plus four, finally answer is eight. ठीक है बेटा, ये भी बहुत साधारण क्वेश्चन हम बोल सकते हैं। ठीक है, और एक सीक्वेंस एंड सीरीज का सम है। यहाँ पे आपको क्वेश्चन में ये गिवन है कि eight is equal to three plus three plus p by four plus three plus two p by four square plus up to infinite और पी की वैल्यू फाइंड करनी। तो अगर आपने अच्छे से पढ़ा है, एक्चुअली एजीपी निकल गया है, लेकिन हमने जब भी पढ़ा था तब भी हमने बोला था कि ऐसा जरूरी नहीं है कि एजीपी कंसेप्ट निकल गया है, लेकिन वो इसको हम लॉन्ग मेथड में कर सकते हैं, लेकिन अगर एजीपी आपको आता है तो इसको शॉर्ट मेथड से भी कर सकते हैं। कैसे? ठीक है, चलो सबसे पहले हम डिफ्रेंशिएट कर देते हैं। एजीपी का मतलब है अरिथमेटिक एंड जियोमेट्रिक प्रोग्रेशन साथ में आती है। तो eight is equal to three plus, मैं ऐसा लिख दूं three plus p into one by four plus three plus two p into one by four square and up to infinite. ठीक है, तो यहां से आपको ये पता चल रहा है कि ये जो फर्स्ट टर्म है ए मतलब तीन, उसमें पी ऐड हो रहा है, दूसरे में टू पी ऐड हो रहा है, मतलब वो एपी में है, ये सारी चीजें एपी में है, और one by four, one by four square वो सारा जीपी में। ठीक है, अगर ये खत्म हो गया तो अब हम क्या करते थे, जो भी जीपी का रेशियो था उससे हम क्या कर रहे थे, उसको मल्टीप्लाई कर रहे थे। तो मल्टीप्लाई बाय multiply by one by four. ठीक है, वन बाय फोर कर रहे हैं तो इसको हम थोड़ा साइड में कर देते हैं क्योंकि माइनस भी करना है। ठीक है, चलो, तो अगर मैं एट को मल्टीप्लाई बाय फोर कर रहा हूं तो क्या हो जाएगा, टू इज इक्वल टू, अब क्या कर रहे हैं, जिसको भी मल्टीप्लाई कर रहे हैं उसको हम थोड़ा थोड़ा एक स्टेप, मतलब फर्स्ट स्टेप में जीरो लिख देते हैं और थोड़ा थोड़ा साइड में, मतलब थ्री को थ्री को मल्टीप्लाई बाय वन बाय फोर करो, मतलब ये हो गया थ्री बाय फोर प्लस ये वाले टर्म को वन बाय फोर करो, मतलब ये हो गया three plus p divide by four square. ठीक है, अब प्लस करके वंस मोर क्या आएगा, three plus two p and four cube and so, ये भी इन्फाइनाइट तक जा रहा है। ठीक है, अब बारी है उनका माइनस करने की। ठीक है, तो इन सबका माइनस करो। चलो एट में से टू गया तो बेटा ऐसे कनेक्ट करो तो ये हो गया six is equal to three में से जीरो गया तो थ्री बचा। अब आप ध्यान से देख लो, अगर ये दोनों माइनस हो रहा है तो अपन में तो फोर बच रहा है, three plus p minus three मतलब ये पी बचा। उसके बाद इन दोनों को माइनस करो, डिवाइड में फोर स्क्वायर है बेटा, थ्री प्लस टू पी में से थ्री प्लस पी गया तो वंस मोर पी बचा। उसके बाद ऐसा कुछ आएगा, क्यूब बचा एंड सो ऑन, ये इन्फाइनाइट तक जा रहा है। तो आप देख सकते हो कि ये भी एक इन्फाइनाइट सीरीज बन रही है जीपी की। थ्री को उस तरफ ला देता है तो ये हो गया थ्री, पी को कॉमन निकाल देंगे तो ये हो जाएगा one by four plus one by four square plus one by four cube and up to infinite. तो इसका फॉर्मूला बेटा सबको बहुत इजीली आता है, ये है P, first term is A divide by one minus R, R is one by four. ठीक है, तो इसको सॉल्व करते हैं बेटा, three P into one by four, ये थ्री बाय फोर, ये दोनों कैंसल, पी की वैल्यू थ्री उधर चला जाएगा तो nine, nine is the answer. ठीक है बेटा, तो ये हमने तीन क्वेश्चन निकाले और जितने भी क्वेश्चन मुझे मिलते जा रहे हैं मैं वो आपको बताता जाऊंगा और उसके सॉल्यूशन भी करते जाऊंगा। ठीक है, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है और अच्छे अच्छे कंसेप्ट आपको पढ़ना है तो ये सब्सक्राइब करो, शेयर करो, लाइक करो। ठीक है बेटा, बाय बाय, thank you.